हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
बॉर्डर पर अटके पाकिस्तानी हिन्दू आए थे गंगा नदी में अस्थियां विसर्जित करने, कोरोना के कारण जा नहीं पाए वापस, अब बगैर अनुमति पहुंच गए अटारी, अधिकारियों ने रोका। पाकिस्तान से गत वर्ष गंगा स्नान करने आए हिंदू परिवारों को इक्यावन लोगों की वापसी कागजी प्रक्रिया में उलझ कर रह गई है। पाकिस्तान जाने के लिए अटारी वाघा बॉर्डर पर पहुंच चुके इन लोगों के पास पर्याप्त कागजात ही नहीं है। इनके वीजा की अवधि भी समाप्त हो चुकी है। कुछ लोगों के कागजात भी यहाँ पर पुलिस के पास जमा है। ऐसे में इन लोगों को ना तो भारतीय अधिकारी आगे जाने की अनुमति प्रदान कर रहे हैं और ना ही पाकिस्तान स्वीकार करने को तैयार है। गत वर्ष इक्यावन पाकिस्तानी हिन्दू अपने परिजनों की अस्थियां गंगा नदी में विसर्जित करने को भारत आए थे। पर्यटन वीजा पर भारत आए ये लोग कोरोना के कारण भारत में अटक कर रह गए। इसके बाद इन लोगों ने जोधपुर सहित कुछ शहरों में मजदूरी करते अपना जीवन यापन किया। ये लोग अब वापस जाना चाहते हैं। इस बीच किसी ने उन्हें बता दिया कि अटारी बॉर्डर पर पहुंच जाओ, वहां से सीमा पर आसानी से हो जाएगी। वहां पहुंचने पर अधिकारियों ने इनके कागजात की जांच की तो एक के पास भी पर्याप्त कागजात नहीं थे। बताया जा रहा है कि कुछ लोग भारतीय अधिकारियों से उलझ पड़े कि वे पाकिस्तानी नागरिक हैं, ऐसे में उन्हें किस आधार पर रोका जा सकता है, उन्हें वापस जाने दिया जाए। भारतीय अधिकारियों ने मामला पाकिस्तानी अधिकारियों के समक्ष उठाया। पाक विस्थापितों के लिए संघर्ष करने वाले सीमांत लोक संगठन के संस्थापक हिंदू सिंह सोढ़ा का कहना है कि हाँ, कुछ लोग अटारी बॉर्डर पर अटके हुए हैं। इन लोगों ने वापसी की प्रक्रिया को अपनाई नहीं और सीधे वहां पहुंच गए, जबकि इसकी एक निर्धारित प्रक्रिया है, उसे पूरे किए बगैर वापसी संभव नहीं है। जोधपुर से गए एक परिवार के सदस्यों के कागज यहां एफ आर ओ के पास जमा है। ऐसे में उसकी वापसी यहां से कागजात हासिल कर अनुमति लिए बगैर संभव ही नहीं हो पाएगी। वास्तव में ये लोग किसी के बहकावे में आकर बॉर्डर पर पहुंच गए हैं और इन्हें अपने अपने रहने के स्थान पर आकर सक्षम अधिकारी से अनुमति लेकर ही जाना होगा। जागरूक टीवी की जोधपुर से खास रिपोर्ट।